नमस्कार, BuCAudio में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आपका दोस्त बृजेश। और दोस्तों, आज मैं लेकर के हाजिर हूं अरविंद कुमार श्रीवास्तव का कहानी संग्रह अरविंद की कहानियां। और हमारी आज की कहानी है चाणक्य और चन्द्रगुप्त। चलिए बढ़ते हैं कहानी में आगे की ओर। फिलिप्स सिकंदर के साथ सेल्यूकस के शिविर में पहुंचता है तो वहां चन्द्रगुप्त और कॉर्नेलिया पहले से थे और आज की घटना के विषय में उसे बता दिया था। चन्द्रगुप्त को सेल्यूकस के शिविर में देखकर फिलिप्स ने सिकंदर से कहा, सम्राट, मैंने कह दिया था ना कि चन्द्रगुप्त और सेल्यूकस मिलकर आपके साथ विद्रोह कर रहे हैं। मेरे विषय में कुछ भी कहने से पहले क्या तुमने अपने बारे में बताया है सम्राट को? सेल्यूकस ने सिकंदर को आज की घटना के बारे में विस्तार से बता दिया। तुम लोगों के बारे में तो मैं बाद में निर्णय लूंगा, किंतु चन्द्रगुप्त को तो उस योगी ने पहले ही भारत का भावी सम्राट घोषित कर दिया है। सिकंदर ने चन्द्रगुप्त की ओर देखते हुए कहा, हमारे रहते ये कदापि नहीं हो सकेगा सम्राट, फिलिप्स ने कहा। तुम ठहरो फिलिप्स। चन्द्रगुप्त की ओर देखकर सिकंदर ने पुनः कहा, सुना है मगध का शासक बहुत क्रूर है और तुम उसे हस्तगत करना चाहते हो। हस्तगत नहीं, मैं मगध का उद्धार करना चाहता हूं। केवल उस ब्राह्मण विष्णुगुप्त के कहने पर तुम्हें विश्वास हो गया? मुझे आचार्य के दिशा निर्देश और अपने साहस पर विश्वास है। मैं सिकंदर इसमें तुम्हारी सहायता कर सकता हूं और मेरी सहायता से तुम्हारा यह काम सरल हो जाएगा। मुझे यवनों की सहायता से कुछ भी प्राप्त नहीं करना है सिकंदर। मेरे शिविर में तुम मुझे ही आंखें दिखा रहे हो। नहीं, मैं केवल आपको अपना सच बता रहा हूं। मुझे यवनों की सहायता से कुछ भी नहीं चाहिए। यह मेरा अपमान है चन्द्रगुप्त। सत्य कहना हमारे आर्यवर्त की परंपरा है और मैं इसी का पालन कर रहा हूं। मैं तुम्हें बंदी बना सकता हूं, सिकंदर ने कहा। प्रहरी! चार प्रहरी शिविर के द्वार पर खड़े हो गए। फिलिप्स ने तलवार निकाल ली तो चन्द्रगुप्त ने भी अपनी तलवार निकाल ली। ये शिविर द्वंद्व युद्ध के लिए नहीं है, सेल्यूकस ने फिलिप्स को रोकते हुए कहा। फिलिप्स, तुम्हारे साथ मेरा द्वंद्व युद्ध तो पहले से ही तय हो चुका है और तुम्हारे प्रहरी मुझे रोक ना सकेंगे। चन्द्रगुप्त चारों प्रहरियों को घायल करता हुआ शिविर से बाहर निकल गया। कॉर्नेलिया अपलक चन्द्रगुप्त को जाते हुए दूर तक देखती रही। आश्रम में पहुंचकर चन्द्रगुप्त ने शिविर में घटी घटना के बारे में विस्तार से बताया तो विष्णुगुप्त ने कहा, अब हम सबका यहां रहना बिल्कुल भी उचित नहीं है। चन्द्रगुप्त की ओर देखते हुए विष्णुगुप्त ने फिर कहा, चन्द्रगुप्त, तुम जानते हो कि गढ़वाल के दक्षिण में एक छोटा सा संपन्न और शक्तिशाली राज्य है छंब।
छंब के राजा रुद्रेश की मृत्यु हो गई है तो घनानंद उस पर आक्रमण करने की योजना बना रहा है और छंब का महामंत्री समरेश, जिसका प्रभाव पूरे राज्य पर है, वो भी छंब की राजकुमारी पुष्पावती से विवाह करके छंब पर अपना आधिपत्य स्थापित करना चाहता है। किंतु छंब की रानी, जो तुम्हारी माँ की बचपन की सहेली है, उन्हें यह स्वीकार नहीं है और वे अपनी पुत्री का विवाह तुमसे करना चाहती हैं। यह संदेश छंब की रानी ने अपने एक विशेष दूत से तुम्हारी माँ के पास भेजा था और तुम्हारी माँ ने यह सब एक पत्र से मुझे सूचित किया है। तुम्हारी माँ का आदेश है तुम शीघ्रता से जाकर पुष्पावती से विवाह करो। लेकिन गुरुदेव, जिसे जानता नहीं उससे विवाह? यह समय के अनुसार राजनीतिक आवश्यकता है और फिर पुष्पावती तुम्हारे लिए सब प्रकार से योग्य है। वो सुंदर, सुशील, कुलीन और एक संपन्न समर्थ राज्य की राजकुमारी है। तुम्हारे विवाह से कई लाभ होंगे। एक तो तुम्हें छंब की शक्तिशाली सेना मिल जाएगी, दूसरे अपनी सैन्य शक्ति का विस्तार करते हुए धन भी उपलब्ध हो जाएगा। साथ ही छंब किसी अन्य के हाथों में जाने से बच जाएगा। जैसी आपकी आज्ञा। शीघ्रता करो चंद्रगुप्त। पुष्पावती से विवाह के बाद छंब की सेना के साथ वापस पिप्पली कानन के मौर्यों की सेना को संगठित करो। और मालव कुमार सिंहरण, तुम भी शीघ्र मालव लौटकर मालवों की सेना का विस्तार करो। पंजाब के नरेश पर्वतेश्वर सिकंदर की सेनाओं को रोकने में पूरी तरह सक्षम है और वे सब प्रकार से तैयार भी हैं। मुझे विश्वास है सिकंदर यदि विजयी भी होता है तो भी पंजाब से युद्ध के बाद इतना सक्षम नहीं रहेगा कि आगे बढ़ सके। मैं स्वयं भी अपना भेष बदलकर मगध जाता हूँ और मगध को अंदर से कमजोर करने का प्रयास करता हूँ। आचार्य, आपका पुनः मगध जाना सुरक्षित नहीं है। तुम मेरी चिंता न करो पुत्र। इस बार मैं एक ज्योतिषाचार्य के रूप में चंचरिक के नाम से मगध में रहूंगा और जब तक तुम लोग अपनी अपनी तैयारी को पूरा कर मगध पर आक्रमण करोगे तब तक मैं मगध को अंदर से इतना कमजोर कर दूंगा कि तुम्हें कोई कठिनाई न हो। घनानंद के अपने पुत्रों में आपस में बनती नहीं है, जिसका लाभ तो मिलेगा ही, साथ ही आम जनता पर घनानंद और तुम्हारे पुत्र द्वारा किए जाने वाले अन्याय और अत्याचार का लाभ भी मिलेगा। आपके आदेश का पालन किया जाएगा, चंद्रगुप्त और सिंहरण ने एक साथ कहा। एक बात और ध्यान रखना, सिकंदर और पर्वतेश्वर के बीच होने वाले युद्ध की समाप्ति के बाद और सिकंदर के अगले कदम के देख लेने के पश्चात ही हम मगध पर आक्रमण करेंगे। ठीक है गुरुदेव। चंद्रगुप्त, तुम्हारे लिए एक तीव्रगामी अश्व की व्यवस्था कर दी गई है, तुम शीघ्रता करो। सभी अपने अपने लक्ष्यों की ओर निकल जाते हैं। विष्णुगुप्त मगध में ज्योतिषाचार्य चंचरीक के रूप में जम गया था। उसकी चर्चा दूर दूर तक होने लगी थी। ज्योतिष विद्या दो रूपों में कार्य करती है, एक गणित, दूसरे फलित। फलित विद्या की सफलता का प्रतिशत कम से कम 50 तो रहता ही है और जो किसी को भी ज्योतिषाचार्य के रूप में सहजता से स्थापित कर सकता है। इसी का लाभ विष्णुगुप्त को मिला था। मगध की आंतरिक स्थिति ठीक नहीं थी।
कारागार से शकटार भागने में सफल हो गया। उसकी पत्नी और पुत्रों की हत्या कर दी गई थी, किंतु नगर में शकटार की भी बंदीगृह में मारे जाने की सूचना फैल गई, जिसके कारण ब्राह्मणों ने विरोध के अपने स्वर को तेज किया तो घनानंद ने अपनी शक्ति का प्रयोग कर दबाने की कोशिश की, किंतु उसमें उसे पूरी सफलता नहीं मिली थी। मगध की केवल आंतरिक स्थिति अस्थिर नहीं हुई थी, राजमहल भी अंतरकलह से व्यथित हो रहा था। घनानंद के 8 पुत्रों में से पांचवें और छठे नंबर के पुत्र श्वेत कमल और नीलकमल का विवाह कश्मीर के राजा की पुत्रियां शोभना और कामना से हो गया था और सबसे बड़े पुत्र पद्म कमल का विवाह नेपाल नरेश की पुत्री मधुलिका से हुआ। मधुलिका का जन्म एक मंगोल परिवार में हुआ था। वो रूपवती थी, किंतु उसका मनोविज्ञान काफी उलझा था। कभी कभी वो काफी शांत और स्निग्ध लगती और कभी कभी भयानक रूप से दहकती हुई अंगार से। मधुलिका नेपाल नरेश की इकलौती पुत्री थी, इस कारण वो राज्य की उत्तराधिकारी भी थी। वो स्वतंत्र थी। यौवन के आवेग और मादकता में अपने उलझे हुए मनोविज्ञान के कारण उसका बहक कर बह जाना स्वाभाविक था। इसे वो अपनी जीत समझती थी। विवाह के बाद मधुलिका मगध आई तो उसके साथ उसकी मुँह लगी दासी वीथिका भी थी। कुछ दिन तो मधुलिका अपने पति पद्मकमल के प्रति एकनिष्ठ रही, फिर पद्मकमल के दूसरे और तीसरे नंबर के भाई के साथ संपर्क में रहने लगे। घनानंद को अपने महल के अंतःपुर में चलने वाले नाटक के बारे में कुछ पता नहीं था, किंतु बातें कहाँ छुपती हैं। दास और दासियों के माध्यम से सब बातें नगर में फैलने लगी थी। दासी होने के कारण वीथिका का संबंध अंतःपुर के साथ साथ बाहरी दुनिया से भी था। उसने चंचरिक की ज्योतिष विद्या के बारे में सुन रखा था और कई बार चंचरिक से मिल भी चुकी थी। चंचरिक ने भी उसे काफी महत्व दिया था, क्योंकि वो राजमहल के सबसे बड़े राजकुमार के पत्नी की मुँह लगी दासी थी और वीथिका नगर में चंचरिक की ख्याति से प्रभावित थी। चंचरिक को वीथिका से राजमहल के कई बड़े राज मालूम हो चुके थे। वीथिका से विचार विमर्श करने के बाद मधुलिका ने चंचरिक से मिलकर अपनी समस्या का समाधान करने का निश्चय किया। उसकी समस्या थी कि पद्मकमल अपना दूसरा विवाह रचाने जा रहा था। भाइयों में सबसे बड़ा होने के कारण पद्मकमल राज्य का उत्तराधिकारी था। पद्मकमल के राजा बनने पर मधुलिका राज्य की सम्राज्ञी बनने वाली थी, किंतु दूसरे विवाह के बाद उसकी स्थिति क्या होगी, इस बारे में वो असमंजस में रहने लगी थी और इसका स्थायी समाधान करना चाहती थी। वीथिका के कहने पर ही उसने पद्मकमल के दूसरे विवाह को रोकने के लिए ज्योतिषाचार्य का सहारा लेने का निश्चय किया। मगध की भावी सम्राज्ञी का अपनी कुटी में स्वागत करते हुए चंचरिक ने कहा, आपने इस आकिंचन को दर्शन देने की कृपा की, कारण जानने को मैं उत्सुक हूं। उत्तर वीथिका ने दिया, सम्राज्ञी जी के पति अपना दूसरा विवाह कर रहे हैं, क्या इस विवाह को रोकने का कोई उपाय है? चंचरिक ने देखा कि मधुलिका के चेहरे पर गहरा तनाव है, उसकी आंखें जल रही हैं। और कहानी जारी रहेगी अगले अंक में, तो मिलते हैं अगले अंक में। नमस्कार।